पार्ट वन में मैंने आप सभी को आपके अकाउंट का जो Branded Content है इनएलिजिबल हो रखा था, पार्ट वन में मैंने आप लोगों को बताया था ये क्राइटेरिया कंप्लीट करना है, आपका जो Branded Content है इनएलिजिबल से एलिजिबल हो जाएगा। तो अगर आपने नहीं देखा पार्ट वन देखो, ये है पार्ट सेकंड। जब आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट का Branded Content को एलिजिबल करवा लेते हो then इसके बाद उसको सेटअप करना होता है। सेटअप कैसे करना है इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। सबसे पहले चेक करना है Branded Content आपका एलिजिबल हुआ है या नहीं हुआ है। जो ट्रिक मैंने आपको बताई थी वही ट्रिक मैंने इस वाले अकाउंट पे लगाई थी। सिंपली आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है, देन सेटिंग एंड प्राइवेसी में आ जाना है। यहाँ पर देखो Branded Content जो होता है ना इनएलिजिबल से एलिजिबल होता है, या तो तीस दिन में हो जाता है, नब्बे दिन का टाइम देता है हमें, वो तीस दिन में हो जाता है। तीस दिन में नहीं होता तो फिर नब्बे दिन में तो हो ही जाता है, ठीक है। तो भाई मेरा तो ये तीस दिन के अंदर ही हो गया। सिंपली यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, आपको आना है क्रिएटर टूल्स एंड कंट्रोल्स पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको मोनेटाइजेशन स्टेटस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप मोनेटाइजेशन स्टेटस पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर लिखा आ गया है your able to monetise, मेरा जो इंस्टाग्राम है मोनेटाइज हो गया है एंड Branded Content भी एलिजिबल हो गया है। यहाँ पर ग्रीन टिक आ रहा है। अब हमें इसको सेटअप करना होगा। सेटअप आप कैसे करोगे, देखो आपको बैक कर देना है। यहाँ पर आपको Branded Content लिखा रहा है, सिंपली आप यहाँ से भी इसको सेटअप कर सकते हो, अदरवाइज आपको बैक करना है, बैक करना है, बैक करना है। यहाँ पर आपको प्रोफेशनल डैशबोर्ड पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको Branded Content मिल जाएगा, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। देन यहाँ पर आपको सेटअप Branded Content टूल्स पे क्लिक करके देन यहाँ पर ये कुछ अपनी टर्म्स एंड कंडीशन आपको बताता है। तो ये आपको क्या बता रहा है मैं आपको शॉर्टकट में बता देता हूँ। ये बता रहा है आपको, एक तो आपको इंस्टाग्राम पर जो भी आप कंटेंट डालो, चाहे फोटो वीडियो स्टोरी ऐड करो, इंस्टाग्राम कम्युनिटी गाइडलाइंस को फॉलो करना है एंड अपना खुद का ओरिजिनल वीडियो डालना है, मतलब दूसरों का उठा के नहीं डालना है, इधर उधर से डाउनलोड करके अपनी खुद की ही वीडियो डालना होगा अपने अकाउंट पे, अदरवाइज ये क्या होगा, इनएलिजिबल हो जाएगा फिर। तो अगर आपको लाइफ टाइम एलिजिबल रखना है, आपको वही कंटेंट डालना है जिसके आपके पास राइट है, मतलब जो आपका कंटेंट है वही डाले और किसी का मत डालना, ठीक है, अदरवाइज ये इनएलिजिबल हो जाएगा। देन आपको अनेबल कर देना है। जैसे ही आप अनेबल करते हो लिखा आ गया you can no use branded content tools, then आपको डन कर देना है। तो फाइनली लिखा आ गया है your eligible to use branded content tools, तो यहाँ पर ये एलिजिबल हो गया है। अब आप देख सकते हो Branded Content आपके सामने यहाँ पर एलिजिबल हो गया है। देन इसके बाद इसकी कुछ सेटिंग है, request approval from brand partners, ठीक है। अगर आपको कोई रिक्वेस्ट सेंड करता है तो यहाँ पर अप्रूवल के लिए आएगा, आपको अप्रूवल देना होगा। अदरवाइज यहाँ पर आपको एक सेटिंग और ऑन करना है, मैनुअली अप्रूव कंटेंट क्रिएटर्स। ये अगर आपका ऑफ हो रहा होगा इस तरीके से टर्न ऑफ, तो क्या होगा, कोई भी आपको क्या Branded Content के लिए रिक्वेस्ट भेजेगा तो ऑटोमेटिक क्या होगा, वो एक्सेप्ट हो जाएगा, अप्रूवल की जरूरत नहीं पड़ेगी। और अगर आप इसको ऑन कर दोगे, अब कोई भी Branded Content में आपको रिक्वेस्ट भेजता है तो पहले आपको अप्रूवल देना होगा तभी वो एक्सेप्ट होगा, अदरवाइज नहीं होगा। तो अब आपको इंस्टाग्राम पर जितने भी मोनेटाइजेशन टूल्स है ये एलिजिबल हो गया है। अब जैसे कि बोनसेस हो गया एंड सब्सक्रिप्शन हो गया एंड गिफ्ट्स हो गया एंड एड्स ऑन रील्स हो गया, जितने भी इंस्टाग्राम के मोनेटाइजेशन अर्न करने वाले फीचर आएंगे वो सब अब आपको आपके अकाउंट पर मिलते रहेंगे। अगर आप इसको सेटअप नहीं करते तो आप इंस्टाग्राम से भाई एक भी रुपया नहीं कमा सकते, यहाँ पर आप टाइम ही वेस्ट करते रहोगे। आई होप आप लोगों की समझ में आ गया होगा। इस तरीके से आपको सेटअप कर लेना है। अब आपको सभी मोनेटाइजेशन टूल्स मिलेंगे, अब आप रील्स अपलोड करके पैसा कमा पाओगे। वीडियो को यहीं पर एंड कर देते हैं। वीडियो को लाइक Share Comment कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर देना ऐसी और वीडियो देखने के लिए।